चीन की सरकार में बैठे लोग मेरे लिए कहते हैं कि दलाई लामा अलगावादी नेता हैं वो शान्ती के बज़ए अशान्ती की बात करते हैं बावजूद इसके चीन में मेरे प्रती बहुत शद्धालों की शद्धा बढ़ती जा रही है वे कभी नहीं मानते कि मैं कोई धर्म किर्ती की रचना प्रमार वर्तिका कारिका पर प्रवचन के दौरान कहीं दलाई लामा ने कहा कि करुणा हम सब के स्वास्त के लिए बहुत लाब दायक हैं भारत में अहिंसा और करुणा के मुल कई हजार वर्षों से विद्धमान है करुणा को प्रग्या के अधार पर आगे बढ़ाये जा सकता है न कि शद्धा क्या धार पर अहिंसा के सधान की बात करें तो अपने समय में महात्मा गांधी ने भी अहिंसा को बढ़ावा दिया उन्होंने का कि मैं हर दिन सुबह उठकर बौध चित का भ्यास करता हूं इससे मुझे काफी लाब मिलता है इस सिद्धी के लिए किया जाने वाला अध्यन आके खोलने जैसा है